आसमान का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। अगला देखिए, अगला क्या है, किस लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव आभासी व छोटा होता है? राइट आंसर होगा अवतल लेंस द्वारा। अगला देखिए, अगला क्या है, लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डायोप्टर। अगला देखिए, जैसे अगला क्या दिया हुआ है, किस लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अवतल लेंस की। किस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लाल रंग का। अगला देखिए, किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बैंगनी रंग का। अगला देखिए, अगला क्या दिया हुआ है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होती है? जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा लाल रंग की। अगला देखिए, इसे अगला क्या है, किस रंग की तरंग दैर्ध्य सबसे कम होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बैंगनी रंग की। अगला पूछा गया है, प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। तो प्रकाश का वेग होता है न्यूनतम किस में होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कांच में। अगला देखिए, इसे प्रकाश की किरणें गमन करती हैं। तो प्रकाश की जो किरणें हैं सीधी रेखा में गमन करती हैं। अगला क्या है, आसमान का रंग नीला दिखाई देता है। आसमान का रंग जो है नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। अगला देखिए, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम मालूम पड़ने का कारण क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अपवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन के कारण। इंद्रधनुष किस कारण बनता है? इंद्रधनुष है किस कारण बनता है? तो इसका राइट आंसर होगा अपवर्तन और परावर्तन के कारण। अगला देखिए, प्रकाश किस प्रकार की तरंग है? प्रकाश जो है वो किस प्रकार की तरंग है? तो अनुप्रस्थ तरंग है। अगला देखिए, नेत्र लेंस किस प्रकार का लेंस है? तो नेत्र लेंस किस प्रकार का लेंस है? तो उत्तल लेंस हो जाएगा। प्रकाश की चाल सबसे अधिक होती है। तो प्रकाश की जो चाल है सबसे अधिक किस में होती है? तो इसका राइट आंसर होगा निर्वात में। अगला देखिए, हीरा का अपवर्तनांक कितना होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 2.42। यहाँ पे देखिए, प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम हैं? प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। अगर आप ये दो नियम डिटेल से जानना चाहते हैं तो इस वाले वीडियो पर क्लिक कीजिए। इस वाले वीडियो पर क्लिक करके देखिए।